Hello friends, welcome back to my channel Mamta fashion design. तो फ्रेंड्स, बहुत से लोगों के मन में होता है कि हम ड्रेस बनाना चाहते हैं कान्हा जी के लिए और हमारे पास ना तो कोई हेवी कपड़ा है ना ही कोई लेस वगैरह, तो हम कैसे ड्रेस को बना सकते हैं। तो बिल्कुल भी आपको नहीं घबराना है। देखिए हमारे पास देखिए इस तरह के छोटे बड़े कपड़े तो होते ही हैं, उन्हीं से आज हम ड्रेस बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चौरस पार्ट कट किया है और इसकी देखिए लंबाई और चौड़ाई मैंने साढ़े आठ इंच रखी है और एक मैंने इस तरह का प्लेन कपड़ा कट किया है, तो इसकी मैंने लंबाई और चौड़ाई बराबर रखी है। तो देखिए इसकी लंबाई मैंने रखी है सात इंच और चौड़ाई भी मैंने सात इंच रखी है। तो देखिए इस तरह के मैंने दो पार्ट कट के लिए है और नीचे में मैंने अस्तर लगाए हैं दोनों में ही देखिए। और अब ये जो छोटा पार्ट है इसको हम देखिए इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो एक फोल्ड हमने किया और इस तरह से इसको अच्छे से प्रेस कर देना है। करने के बाद इसको हमें और फोल्ड करना है, फिर से हमें इसको प्रेस करते रहना है और एक फोल्ड और करके फिर हमें देखिए क्या करना है कि इसको हम कट करेंगे। तो कैसे हमें कट करना है, देखिए पहले हमें अच्छे से इसको सेट कर लेना है। बिल्कुल भी इसके जो कपड़े हैं इधर उधर नहीं होने चाहिए, नहीं तो जो भी हम कट कर रहे हैं डिज़ाइन वो अच्छे से नहीं बनेगी। और इस तरह से देखिए हम कट कर लेंगे। तो हमारा देखिए कुछ इस तरह का ये डिज़ाइन बनेगा देखिए। और इस तरह से ही हम जो बड़ा वाला पीस है उसको भी फोल्ड करेंगे। तो एक बार हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और अच्छे से देखिए जो भी कॉर्नर ऊपर नीचे हो रखी है उसको साथ में ही सेट करेंगे, क्योंकि नीचे अस्तर लगा हुआ है। तो अब हमें एक बार और फोल्ड कर लेना है। तो पहले वाला जो हमने फोल्ड किया था सेम उस तरह से ही इसको भी करना है। करने के बाद देखिए इसको भी हमें कट करना है। तो कैसे करना है देखिए यहाँ से हमें कट कर देना है और कट होने के बाद देखिए इसका डिज़ाइन कुछ इस तरह का ये बना है। और साथ में ही हमने अस्तर को भी कट कर लेना है। और देखिए अब ये डिज़ाइन बनने के बाद जो हमने छोटा वाला डिज़ाइन बनाया है उसको हम इस तरह से सेट करेंगे। और उससे पहले देखिए हमें इसको सिलाना है, जो भी इसके कॉर्नर है पूरे में हम इसको सिलेंगे। तो उल्टा करके हमें इस तरह से इसको सिलना है। देखिए अच्छे से सेट करके इसके कॉर्नर पर हमें हल्का हल्का मार्जिन रख के पूरे में सीलना है अच्छे से। तो चलिए हमने ये सी लिया है और अब हम क्या करेंगे, देखिए पहले हमें इसको इस तरह से कट कर लेना है, ताकि क्या है जब भी हम फोल्ड करेंगे तो अच्छे से ये फोल्ड हो जाए, नहीं तो इसकी जो कोने हैं वो फोल्ड नहीं होंगे और फिनिशिंग नहीं आएगी ड्रेस में। और फोल्ड एक बार किया और दूसरी बार फोल्ड करते ही हमें इसकी कमर कट करनी है। तो चार और पाँच नंबर कान्हा जी के लिए हम ये ड्रेस बना रहे हैं, तो उन्हीं के हिसाब से हमें इनकी कमर कट करनी है। कट होने के बाद देखिए हमें क्या करना है कि एक साइड में हम इसको इस तरह से सीधा कट कर लेंगे और अब हम इसको सीधा कर लेंगे। तो सीधा जब भी आप करें तो इस तरह से जो डिज़ाइन बनी हुई है इसके अंदर से देखिए आपको अंगुली डाल के फिर आपको सीधा करना है।
और ध्यान से करना है, नहीं तो क्या है ये अंदर से भी निकल जाती है अंगुली और कपड़ा इसका। तो अब हमें क्या करना है कि एक हमने पार्ट तैयार कर लिया है, फिर हमें फिनिशिंग के लिए इसको पूरे में सिलाई कर ली है। अब देखिए दूसरे पार्ट को भी मैंने तैयार कर लिया है सेम इस तरह से ही। करने के बाद देखिए हमें इसको इस तरह से सेट करना है। देखिए बहुत ही प्यारी ड्रेस ये बनने वाली है। वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें, नहीं तो आपको अच्छे से नहीं समझ में आएगा। और जो भी हमारे पास देखिए बचे हुए कपड़े हैं, बिल्कुल भी आप उन्हें बाहर ना फेंकें। इस तरह से छोटे-छोटे कपड़ों से भी हम बाल गोपाल जी की सुंदर सी पोशाक बना सकते हैं। और अब हमें देखिए सिलाई करनी है इस तरह से, तो कॉर्नर पर हम ये सिलाई कर लेंगे। सिलाई हो रही है तब तक आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। और देखिए यहाँ पे मैंने सी लिया है इसको और अब हम लगाएंगे साइडों में पट्टी। तो मैंने यहाँ पे लिया है टिश्यू टेप और इस तरह से देखिए इसको हम ये पट्टी लगा देंगे, अच्छे से इसको लो कर देंगे ताकि ये फिनिशिंग आ जाए इसमें। तो मैंने दोनों साइड में ये पट्टियाँ लगा ली है। अब हम लगाएंगे नेफा। तो नेफे के लिए देखिए मैंने ये कपड़ा लिया है और इसकी चौड़ाई मैंने दो इंच रखी है और इसको देखिए इस तरह से डबल करके और ड्रेस को हम रखेंगे उल्टा, फिर हमें थोड़ा सा फोल्ड कर देना है और इस तरह से रख के और इसके ऊपर गोलाई में सिलाई कर लेंगे। तो पीछे की साइड में हमने सिलाई कर ली है और अब हम इस कपड़े को निकाल लेंगे अंदर की साइड में, ऊपर की साइड में। और निकालने के बाद देखिए इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। उससे पहले हम एक डोरी लेंगे, तो डोरी ये हमने ले ली है और इस तरह से इसको इसके अंदर डालेंगे और सिलाई कर लेंगे। तो देखिए आप देख सकते हो नेफा कितना सुंदर और फिनिशिंग के साथ लगा है। बिल्कुल भी हमने डोरी के ऊपर देखिए सिलाई नहीं की है। तो जब भी आप नेफा लगाए तो डोरी के ऊपर सिलाई बिल्कुल भी ना करें। और यहाँ पे आप देख सकते हो देखिए कितना फिनिशिंग के साथ ये नेफा लगा है। अगर आपको नेफा लगाना नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं आपको अलग से वीडियो बना के शेयर करूँगी, आप ज़रूर सीख सकते हो। और यहाँ पे देखिए मैंने दो इंच चौड़ी पट्टी ले ली है और ग्यारह इंच लंबी ली है। और अब हम देखिए इस तरह से इसको सील लेंगे। सीलने के बाद देखिए हम इसको लो करेंगे। तो लो करने के लिए हमें चाहिए टिश्यू टेप। तो यहाँ पे मैंने टिश्यू टेप लिया है। अगर आपके पास कोई भी पट्टी है, सेटन पट्टी या फिर कोई भी प्लेन पट्टी कॉटन की, तो वो भी आप लगा सकते हो, ताकि क्या है जो हम चोली बना रहे हैं चोली का लुक अच्छा आए। और यहाँ पे मैं टिश्यू टेप देखिए इस तरह से लगा लूँगी पूरे में। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्त और परिवार के साथ ज़रूर से शेयर कर दें, ताकि उनके लिए भी ये वीडियो हेल्पफुल रहे, वो भी बाल गोपाल जी के लिए सुंदर सुंदर डिजाइनर ड्रेसों को बना सके। और फ्रेंड्स क्या होता है, किसी के पास देखिए हेवी कपड़ा नहीं होता है, लेस नहीं होती है, तो मन में ही हम सोच के रह जाते हैं कि हम कैसे अपने बाल गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाएंगे। तो आप देखिए इस तरह से बना सकते हो। यहाँ पे देखिए मैंने टेप लगा ली है और अब हम देखिए इस तरह से इसको करके और ये हम चोली लगा देंगे। तो हमें चोली को देखिए एकदम पीछे की साइड में इस तरह से लगाना है। तो जो ओपन साइड हमने जो पट्टियाँ लगाई है उसके सामने साइड में देखिए हमें इस तरह से चोली को सेट करके फिर हमें लग, लगाना है। अगर आपको चोली बड़ी लग रही है तो आप क्या है थोड़ा सा कट कर लीजिए, लेकिन मेरे हिसाब से ये पूरी है अपने बाल गोपाल जी के लिए। तो अब मैं इसको इस तरह से लगा के और यहाँ पे सिलाई कर लूँगी। तो सिलाई मैंने देखिए कर ली है और देखिए अब आप देख सकते हो कितनी सुंदर ये ड्रेस बनी है। देखिए बहुत ही प्यारी लग रही है और इस तरह से देखिए हम अपने बाल गोपाल जी को पहना सकते हैं। और पहनाने के बाद देखिए इसका लुक कितना सुंदर आया है। देखिए कोई नहीं कह सकता कि ये हमने ड्रेस बचे हुए कपड़ों से बनाई है, कोई भी हमने हेवी कपड़ा नहीं लाए हैं, ना ही हमने कोई लेस इसमें यूज़ किया है। तो इस तरह से बहुत ही सुंदर सी आप अपने बाल गोपाल जी की ड्रेस बना सकते हो। तो अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आई हो, ड्रेस पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करें कि आपको ये ड्रेस कैसी लगी और आगे आप कौन से डिज़ाइन की किस तरह के कपड़े से आप ड्रेस देखना चाहोगे मुझे ज़रूर कमेंट करें। और आपको और भी ड्रेसें, हेवी ड्रेसें देखनी है तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। बहुत ही सुंदर सुंदर मैंने ड्रेसें बनाई है। तो आप इस तरह से ड्रेस को सीखना चाहते हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे जो भी वीडियो डालूँ वो आपके नोटिफिकेशन में आए और सबसे पहले आप वीडियो को देख सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी डिजाइनर ड्रेसों के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।